तो हेलो, कैसे हैं सभी लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे, अच्छे से रहिए। तो आज की वीडियो की शुरुआत एक लाइक के साथ करते हैं, तो चलिए फटाक से लाइक कर दीजिए प्लीज़। एंड अभी देखो ये केक को मैंने डॉल लगाने के बाद निकाल दिया। क्यों निकाला ये बता दूँ आपको। देखो क्या था ना कि केक का जो ऊपर का केक था वो वन के जी का था और नीचे डॉल जाके स्टैंड पे लड़ गई, इसलिए मैंने कहा कि पहले केक को रख लेते हैं फिर डॉल को लगाएंगे, ठीक है। अब ये केक का जो प्राइस है वो है बारह सौ रुपये, जो कि कस्टमर को काफ़ी ज़्यादा लग रहा था केक के हिसाब से। तो आप लोग को बताना है पूरा केक देखने के बाद कि क्या ये प्राइस ठीक था या नहीं ठीक था, क्योंकि ये केक दो के जी का था और नीचे के केक पे उनको एक सरफेस चाहिए था, ऊपर वन के जी का एक डॉल चाहिए थे। मैंने अच्छी वाली डॉल भी लगाई थी। एंड उसके बाद कलर कॉम्बिनेशन उनका पिंक एंड ब्लू में था, बट मैंने यहाँ पे थोड़ा सा वाइट यूज़ किया एंड कुछ फ्लावर्स भी यूज़ करे थे। उसके बाद R L sorry R eleven nozzle का यूज़ किया मैंने, रोज़ नोज़ल का, और उसको साइड का बॉर्डर किया। और जो अभी नोज़ल मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है वन एम नोज़ल, जिससे मैंने लाइट बेबी पिंक से साइड के जो है बॉर्डर्स को नीचे की साइड से कवर किया था। उसके बाद मैंने इसके फ्राक को रेडी किया। फ्राक भी मैंने यहाँ पे लाइट बेबी पिंक से ही यूज़ किया था और अच्छे से फ्राक की डेकोरेशन की थी। और जो भी इसमें मुझे लग रहा था कि केक के ऊपर काफ़ी ज़्यादा नीचे की जो सीट है जिस पे मैं केक बना रहा हूँ वो दो के जी की सीट पे मैं बना रहा था। काफ़ी ज़्यादा केक अट्रैक्टिव और बहुत बड़ा दिख रहा था, पर कस्टमर को कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि यार बारह सौ रुपये बहुत ज़्यादा थे, ऐसी बात नहीं है। मैंने उनसे बोला कि आप लोग अगर कहीं और बनाओगे तो उससे ज़्यादा पैसा लग सकता है आप लोग, तो ये तो एक नॉर्मल चार्ज है, मैंने यहाँ पे कोई डॉल का चार्ज भी नहीं लिया था। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ सिल्वर बॉल्स लगा दिए जो कि मीडियम साइज़ की थी। एंड लास्ट में आपको सिल्वर डस्ट करना ही करना है, क्योंकि क्रीम वाले केक पे सिल्वर डस्ट इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे मैंने आप लोग ऊपर फ्लावर्स देख सकते हो रेड ग्रीन, तो फ्लावर्स मैं पहले से रेडी करके रख लेता हूँ क्योंकि मुझे हर बार कुछ ना कुछ बनाना होता है, तो फ्लावर्स रेडी रहते हैं तो अच्छा लगता है, केक को तुरंत तैयार कर दिया जाता है। तो आप लोग भी अगर यूट्यूब चैनल खोलना चाहते हो तो प्लीज़ खोलो, आप लोग टेंशन बिल्कुल भी मत लो, सबकी अपनी अपनी किस्मत का है, क्योंकि यूट्यूब चैनल मेहनत से ज़्यादा किस्मत पे चलती है। ये मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस को शेयर कर रहा हूँ। तो आई होप आज का केक आपको पसंद आया होगा। तब तक के लिए सबको take care and God bless you.